वैसे guys I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Study Lover family. तो कैसे हो मेरे दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफ़ी अच्छे से रख रहे हो। जिंदगी में ना आप लोगों को जो भी सबसे इंपॉर्टेंट काम करना चाहिए वो एक काम करना चाहिए, और यही एक अकेला काम जो है आप लोगों को एक ऐसी जगह पहुंचाएगा जहां आप लोगों को कोई दूसरा काम नहीं पहुंचा सकता है। वो क्या है? वो है अपने ऊपर जीत हासिल करना। मतलब मतलब ये कि आप लोग अपने मन के हिसाब से मत चलो, आप लोग है अपने काम के हिसाब से चलो, आप लोग अपने गोल के हिसाब से चलो, अपने टारगेट के हिसाब से चलो, अपने टाइम को कैसे यूटिलाइज करना है उसके हिसाब से चलो, अपनी चीज़ों को सही डायरेक्शन में रखते हुए जो प्रोडक्टिव स्टेप हैं वो आप लोगों को उठाने हैं, उसके हिसाब से आप लोगों को चलना है। तो ज़िंदगी में सबसे पहली और सबसे अच्छी जीत जो होती है वो होती है कि अपने ऊपर जीत करना। क्यों? क्योंकि पूरे दिन में एक ऐसा इंसान है जो कि आप लोगों से बहुत प्यार करता है, आप लोगों को हमेशा सक्सेस देखना चाहता है, पर लेकिन अगर आप लोग उसके साथ में मजा लेने पर आएंगे तो वो भी आप लोगों के साथ में इतना ही मजे लेगा, वो है आप लोग खुद। यानी कि यही इंसान जो है आप लोगों को हमेशा बहुत मोटिवेट भी कर सकता है काम करने के लिए, और यही इंसान आप लोगों को डीमोटिवेट भी कर सकता है कि यार तेरे बस की कुछ नहीं है, तूने आज तक कुछ नहीं किया, अब क्या करेगा। और यही इंसान ये बोल सकता है कि वाह यार क्या अचीवमेंट है लाइफ में, दुनिया जो है एक तरीके से जिस स्पीड से चल रही है तुम उससे ज़्यादा स्पीड से चल रहे हो, तुम्हारी हेल्थ जो है वो बिल्कुल बेस्ट है, अपना काम तुम टाइम पर करते हो। यही इंसान आप लोगों को हमेशा मोटिवेट भी रखेगा। तो इस इंसान की रेस्पेक्ट करना सीखो, यानी कि अपने आप की रेस्पेक्ट करना सीखो। तो ये समझो आप लोगों ने अपना टारगेट जो है वो 99% अचीव कर लिया है। पर लेकिन अगर इस इंसान से आप लोग अपनी दोस्ती नहीं बना पाए, यानी कि अपने आप से आप लोग अपनी दोस्ती नहीं बना पाए, तो फिर इस दुनिया में किसी से आप लोग अपनी दोस्ती नहीं बना पाएंगे। और हर एक इंसान जो है वो आप लोग को अहमियत नहीं देगा, आप लोगों को ये समझेगा कि टाइम पास है, इस इंसान से डिस्टेंस बनाकर रखनी चाहिए। पर जिस दिन आप लोगों ने अपने आप से अहमियत करना स्टार्ट कर दी, उस दिन आप लोगों की लाइफ में जो चेंज आएंगे वो किसी चमत्कार और किसी एक तरीके से नहीं, उन्हें कहते हैं कि ज़िंदगी में वाह यार एक तरीके से मेरेकल हो गया, तो किसी मेरेकल से कम नहीं होंगे। अब आप लोग सोचिए, क्या ये कोई इतना बड़ा एक तरीके से कोई सेक्रीफाइस आप लोगों से मांग रहा है कि आप लोग अपनी रेस्पेक्ट करो? नहीं ना। तो इसलिए अपनी रेस्पेक्ट करो जितनी ज़्यादा कर सकते हो, और फिर उसका रिजल्ट देखना, ठीक है। स्टार्ट करेंगे लेक्चर काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ों के साथ में। सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट डे डिस्कस करूंगा मैं आप लोगों से, यानी कि कौन सा इंपॉर्टेंट डे है, इसी के साथ में जो न्यूज़ रहेगी वो आप लोगों के सामने आएंगी। रेगुलर इस चैनल पर दो वीडियो आती हैं, एक में the Hindu newspaper का डिस्कशन हम लोग करते हैं कंप्लीट, और स्टेटिक प्लस जो करंट हम लोग डिस्कस करते हैं मिलाकर। दूसरी वीडियो में यहाँ पर Nano Magazine जिसको आप लोग बोलते हैं, इसके अंदर में पीआईबी, ऑल इंडिया रेडियो और मैक्सिमम अगर बात करें तो Indian Express के आर्टिकल आप लोगों को देखने को मिलते हैं, जिसमें मैं करंट प्लस स्टेटिक कवर करता हूं। यानी कि दोनों वीडियो में बेस्ट आप लोगों को कंटेंट देखने को मिलेगा हर एक एग्जाम के पॉइंट ऑफ से, जिस भी आप लोग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। अगर ये दो वीडियो आप लोग अपनी लाइफ का पार्ट बना लेते हैं तो कोई भी दिक्कत आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगी। ओके, वैसे ये वीडियो साढ़े आठ बजे लिखा हुआ है तो ये लगभग आठ बजे आ जाती है, ठीक है। और ये वीडियो जो है ये लगभग साढ़े छः से सात के बीच में आप लोगों को रेगुलरली देखने को मिल जाती है। तो इन दोनों को अपनी लाइफ का पार्ट आप लोग बना सकते हैं और अपना शेड्यूल भी फॉलो कर सकते हैं। ये जरूर बताया करो कि आज का दिन आप लोग कैसे लेकर चलना चाहते हो इस तरीके से, और आज का दिन कैसे यूटिलाइज किया और आगे का दिन आप लोग कैसे लेकर चलना चाहते हो। डेली अपनी जो प्रोग्रेस है उसको अगर आप लोगों ने एक बार, एक नहीं कहते कि उसके ऊपर नजर रखना स्टार्ट कर दिया, दूसरों के ऊपर तो दुनिया भर की नजर रहती है कौन क्या कर रहे हैं, कभी अपने ऊपर नजर रखकर देखो आप लोगों को शर्म आएगी कि कितना टाइम हम लोग वेस्ट करते हैं अपने आप से। पर लेकिन अगर आप लोगों को शर्म नहीं आ रही है, आप लोग एक तरीके से अपना टाइम अच्छे से यूटिलाइज कर रहे हैं, इसका मतलब ये कि आप लोग सही डायरेक्शन में जा रहे हैं। तो सबसे पहले अपने ऊपर फोकस करो, ठीक है। बात करते हैं इंपॉर्टेंट डे के बारे में, बड़ा ही प्यारा डे है यार। बात की जा रही है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे के बारे में। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, बौद्धिक प्रॉपर्टी आप लोग बोल सकते हैं एक तरीके से, यानी कि आप लोगों की जो बुद्धि से निकल कर आई हुई चीजें, आप लोगों ने अपनी इंटेलेक्ट, जो भी आप लोगों के अंदर इंटेलिजेंस है उससे जो भी आप लोगों ने क्रिएट किया है वो वाली चीजें, तो एक तरीके से उसके ऊपर आप लोगों का अधिकार है, ठीक है। तो उस अधिकार को दुनिया को बताने के लिए, उसके बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए वो आप लोगों को चीजें देखने को मिलेगी। जैसे उदाहरण के तौर पर आप लोगों ने कोई किताब लिखी, अब वो किताब आपकी किताब है, ठीक है, एक तरीके से आप लोगों का कॉपीराइट है उस किताब के ऊपर, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। अब वो आप लोगों ने अपने आप से लिखी है, कहीं से कॉपी नहीं की है, पर लेकिन पता चला किसी ने कॉपी कर ली तो आप लोग उसको कॉपी करने से रोकोगे क्योंकि आप लोगों की मेहनत है उससे, ठीक है। तो इस तरीके से समझ सकते हो। और पता चला आप लोगों का करियर भी है, आप लोग एक तरीके से बुक राइटर हैं आप लोग, तो आप लोगों के लिए तो वो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो एक तरीके से वो इनोवेशन को एनकरेज करता है, एक तरीके से क्रिएटिविटी को एनकरेज करता है कि लोग जो है इनोवेटिव आइडिया के साथ में आ गए और अच्छे से चीज़ों को लेकर चले। जैसे अभी आप लोगों ने बात की कोविड नाइन्टीन की दवाई के बारे में, तो वहां पर सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या थी, रिसर्च एंड डेवलपमेंट किया गया दुनिया भर का, और उसके बाद में कोविड नाइन्टीन की दवाई है। पर लेकिन उस दवाई को बेसिकली वो एक दवाई को रॉयल्टी फ्री करने से मना कर दिया, क्योंकि ये था कि उसके ऊपर बहुत ज़्यादा पैसा लगा है। पर लेकिन बात ये भी रही कि लोगों की जान जा रही है, तो ऐसी चीज़ों के ऊपर फिर ये रहता है कि जान है कि जहान है, वो चीज़ें बैलेंस करने के लिए आती हैं। तो उस टाइम पर फिर आप लोगों के जो कॉपीराइट होते हैं वो थोड़े से डाइल्यूट कर जाते हैं अगर कुछ ऐसी चीज़ें हो यहाँ पर, खासकर अगर किसी की जान की बात आ जाए तो, ठीक है, तो वो एक अलग चीज़ हो जाती है। पर लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इनोवेशन जो होता रहना चाहिए मार्केट में, उसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है, ठीक है। हालांकि शब्द जो हैं वो इनके लिए अलग अलग यूज़ किए जाते हैं। जैसे अगर किताब वगैरह के लिए बात करें तो एक कॉपी राइटेड कंटेंट की कैटेगरी में आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। दवाई के बारे में बात करें तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट बेसिकली उसको बोला जा रहा था कि हाँ ये बेसिकली एक तरीके से पर्टिकुलर पर्सन के द्वारा अपनी मेहनत की गई है, तो उसको फ्री करने की बात वहाँ पर की जा रही थी। तो यहाँ पर एक तरीके से अगर बात करें आईपी एंड द यूथ, ये इनो आईटी बात की जा रही है IP and the youth innovating for a better future, तो ये अब की बार की थीम यहाँ पर रखी गई है। देखिए अगर यंग जनरेशन ने एक तरीके से इनोवेटिव आइडिया लाने स्टार्ट कर देना, जैसे आप लोग बात कर रहे हैं, ठीक है, आप लोगों के मन में अच्छे अच्छे आइडियाज आ रहे हैं, क्या क्या चीज़ों को लेकर चला जा सकता है ज़िंदगी में, तो वो आइडियाज़ आप लोग कितना इंप्लीमेंट कर पा रहे हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, तो उसको लेकर आगे बढ़ना है। तो ये मेन चीज़ है जिसको आगे लेकर चला जाए तो काफ़ी सारी प्रोडक्टिव चीज़ें भी आप लोगों को देखने को मिल जाती है। तो उसके बारे में बेसिकली यहाँ पर बातें की जा रही हैं, ठीक है।
तो ये बेसिक चीज़ें इसके बारे में आप लोग याद रखते हैं। अब आगे बढ़ेंगे, आगे जैसे जैसे बढ़ेंगे कई सारे क्वेश्चन भी आप लोगों के सामने आएंगे, तो अच्छे से आप लोगों को चीज़ें देखकर चलना है। बहुत सारी बातें मैं आप लोगों को एक्स्ट्रा भी बताऊंगा, ठीक है। तो ये तो था डे और इसकी थीम मैंने आप लोगों को बता दी। बाकी अब यहाँ पर आर्टिकल हम लोग डिस्कस करेंगे, बहुत प्यारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल रहेंगे, करंट और प्लस स्टेटिक में आप लोगों को बताता हुआ चलूंगा ताकि कोई भी डाउट आप लोगों के माइंड में न रहे। अभी अगर आज की डेट में बात करें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट सोर्स होता है डाउन टू अर्थ मैगजीन, इसका ये आर्टिकल है यहाँ पर, और इस आर्टिकल में यहाँ पर कई सारी इंपॉर्टेंट बातें बताई गई हैं। अभी पानी के रिलेटेड ट्रेन चलाई जा रही है ताकि 350 जो यहाँ पर मगरमच्छ यानी कि जो क्रोकोडाइल है उनको सेव किया जा सके राजस्थान के अंदर में। आप लोगों को पता होगा हमारे देश में राजस्थान जो है वो एक तरीके से कम पानी वाले इलाके में आता है, वहाँ पर पानी की जो है वो काफ़ी ज़्यादा कमी रहती है। तो ऐसे एरिया में पानी की किल्लत होने के चलते वहाँ पर जानवर, इंसान तो इंसान, जानवरों की भी जो जान है वो दिक्कत में पड़ जाती है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में डिस्कस करेंगे, कई सारी बातें आप लोगों को बताता हुआ चलूँगा जिससे कि आप लोग चीज़ों को अंडरस्टैंड कर सकें। ये जो आर्टिकल है यहाँ पर UPSC प्रीलिम्स और इसी के साथ में जीएस पेपर 3 इन्वायरमेंट के साथ में आप लोग इसको कनेक्ट करके देख सकते हैं। और यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट बातें की जा रही हैं उसके बारे में मैं आप लोगों से बात करूंगा। बेसिकली हमारी कंट्री में इंडियन रेलवे जो है वो काफ़ी बड़ा काम कर रही है। राजस्थान का एक डिस्ट्रिक्ट है जिसका नाम है पाली, वहाँ पर बेसिकली पानी की काफ़ी ज़्यादा कमी पड़ रही है। मार्च जो है वो काफ़ी गर्म रहा, उसके चलते यहाँ पर पानी की काफ़ी ज़्यादा रिक्वायरमेंट पड़ गई। तो पाली जो है वहाँ पर ह्यूमन जो है उनको साथ साथ में यहाँ पर जो रेप्टाइल्स हैं, रेप्टाइल्स मतलब जैसे कि यहाँ पर ये मगरमच्छ हो गया, ये रेप्टाइल की कैटेगरी में आता है, कछुआ हो गया, ये रेप्टाइल की कैटेगरी में आते हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। तो एक तरीके से यहाँ पर इनको कैसे सेव करना है इसके ऊपर यहाँ पर बेसिकली फोकस दिया जा रहा है और इसको चलते यहाँ पर चीज़ों को कैसे सुधारना है उसके ऊपर काम किया जा रहा है। अगर बात करें तो मार्च काफ़ी गर्म रहा जिसकी वजह से यहाँ पर काफ़ी दिक्कतें देखने को मिली और पानी जो है वो काफ़ी ज़्यादा सूख गया। यहाँ पर एक डैम है, एक बांध है जिसका नाम है यहाँ पर सवाई बांध। तो सवाई बांध किस रिवर पर है यहाँ पर, ये है जावई रिवर, और ये बेसिकली ट्रिब्यूटरी है यहाँ पर लूनी की, जो कि थ्रू जो कि यहाँ पर फ्लो होती है थ्रू पाली, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर जो पाली डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर इस इस रिवर में पानी काफ़ी कमाया जिसकी वजह से यहाँ पर दिक्कतें देखने को मिली। तो यहाँ पर लगा यार ये तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी अगर पानी जो है यहाँ पर इन तक नहीं पहुंच पाएगा। बेसिकली इंसान तो फिर भी इधर उधर जाकर अपना जुगाड़ कर ले। सोचो एक मगरमच्छ है वो नदी में बेसिकली रहता है और नदी का पानी सूख गया, ठीक है। अब वो मगरमच्छ जो है वो घूमता घूमता शहर में तो जाएगा नहीं यार, बिसलेरी की बोतल दे दे मुझे भाई साहब, पानी की बहुत ज़्यादा कमी पड़ रही है। तो हम लोगों को ही उसके लिए अरेंजमेंट करनी पड़ेगी, क्योंकि at the end of the day हम लोगों की हरकतों की वजह से यहाँ पर ये चीज़ें देखने को मिल रही है। तो हम लोगों ने पानी को बेसिकली इतना ज़्यादा बर्बाद कर दिया है, एक तरीके से पॉल्यूटेड कर दिया है, और यहाँ पर अब तो ख़त्म भी हो गया है जिस तरीके से धरती पर से पेड़ पौधे काटे जा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं मगरमच्छ या फिर कोई भी जीव जंतु क्यों ना हो, उसके लिए हम लोग को ध्यान में रखना पड़ेगा। इसीलिए मैं आप लोग को बोलता हूँ जब भी गर्मियाँ आती हैं तो ये आप लोग कम से कम कर सकते हैं यार काम। एक तो पेड़ पौधे जितने ज़्यादा लगा सकते हैं उतने ज़्यादा लगाइए। जैसे जैसे अभी मानसून का टाइम आएगा तो आप लोग अच्छे पेड़ पौधे लगा सकते हैं। अभी कई सारे बच्चे जो हैं वो ट्विटर पर शेयर भी कर रहे थे, यहाँ पर पेड़ पौधे लगा रहे हैं, तो अच्छा लगता है। और छतों पर पानी रखने की कोशिश जरूर कीजिए, ये आप लोगों के नेचर में होना चाहिए, ना कि किसी को दिखावे के लिए, ठीक है, कि हाँ आप लोगों के अंदर से आ रहा है यार, इनके लिए हम लोगों को कुछ करना है, ठीक है।
जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन होता है, यानी कि जो यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट के अंदर में जो भी एडमिनिस्ट्रेशन को देखता है, यहाँ पर जो भी आईएएस ऑफिसर हो गए मान लीजिए आप लोग, ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग बोलेंगे इंडियन रेलवे को, यार हमारे एरिया में पानी की बहुत ज़्यादा कमी पड़ रही है, तो थोड़ा सा जुगाड़ किया जाए, तो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे जो है वो वहाँ पर अरेंजमेंट करेगी कि हाँ पानी को भिजवाते हैं यहाँ पर। तो पानी उन एरिया से यहाँ पर लाया जाएगा जहाँ पर पानी ऑलरेडी है। तो दो ट्रेन जोधपुर को पानी सप्लाई कर रही है यहाँ पर डेली, जिसके चलते यहाँ पर पानी जो है वो बेसिकली कंडीशन खराब हो गई है, पानी के यहाँ पर रिक्वायरमेंट जो है उसको फुलफिल की जा रही है। अगर बात करें ह्यूमन रेजिडेंट की तो उनके ऊपर तो दिक्कत देखने को मिल रही है। इसके चलते यहाँ पर 350 के करीब जो मगर क्रोकोडाइल है, जो कि यहाँ पर जवाई जो डैम है यहाँ पर उसमें आप लोगों को देखने को मिलेंगे, वो स्ट्रगल कर रहे हैं। तो इसके चलते काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें देखने को मिल रही हैं। तो फिलहाल जो है यहाँ पर तीन फीट से जो पानी जो है वो डाउन चला गया फिलहाल तीन फीट के करीब, और यहाँ पर बोला जा रहा है कि लगभग दस फीट जो है वो पानी चाहिए जिसमें मगरमच्छ जो है वो सर्वाइव कर सकते हैं। और देखिए फिलहाल की अभी कंडीशन खराब है, क्योंकि आप लोगों को पता है हमारे देश में मानसून आएगा और मानसून का टाइम जो पीरियड जो रहता है वो आप लोगों को देखने को मिलता है जून से, तो जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो टाइम ड्यूरेशन रहता है इसमें आप लोगों को अच्छा खासा मानसून देखने को मिलता है, पानी बरसता है तो चीज़ें ठीक चल पड़ती हैं। पर लेकिन अभी हम लोग अप्रैल में हैं, अप्रैल अभी खत्म हो रहा है, उसके बाद में आप लोगों को देखने को मिलेगा बेसिकली मई होगा और फिर जून आएगा। तो यानी कि अभी एक महीना पूरा बीच में पड़ा हुआ है, तो इस महीने को काटना जो है वो टफ पड़ जाएगा जब तक बारिश आएगी। और नॉर्थ इंडिया में बारिश थोड़ी लेट आती है, पहले साउथ इंडिया में आप लोगों को देखने को मिलेगी, फिर आगे आगे बढ़ती आएगी। तो इसके चलते यहाँ पर जरूरी है कि उनकी ज़िंदगी को बचाने के लिए कम से कम जब तक पानी का जुगाड़ हो तब तक यहाँ पर हम लोग को कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। तो उसी के चलते यहाँ पर ये पानी की रिक्वेस्ट की जा रही है। अभी जो मैंने बात की, अभी यहाँ पर पूरा मुद्दा देखने को मिल रहा है लूनी रिवर की तरफ, ठीक है। तो लूनी रिवर के बारे में थोड़ी सी बात करते हैं, जहां से आप लोगों के लिए एग्जाम में भी क्वेश्चन यहाँ पर बन सकते हैं, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिवर है जो कि खासकर कई बार न्यूज़ में आती है, ठीक है। तो लूनी रिवर के बारे में अगर बात करें, ये लार्जेस्ट रिवर है थार डेजर्ट, यानी कि जो थार मरुस्थल वाला इंडिया रीजन है यहाँ पर, किसके अंदर में, राजस्थान के अंदर में। तो लूनी जो है यहाँ पर ये इसमें लार्जेस्ट रिवर आप लोगों को देखने को मिलेगी। और जो ये मैं न्यूज़ आप लोगों से डिस्कस कर रहा हूँ, ये डिस्कस कर रहा हूँ राजस्थान के बारे में। तो राजस्थान हमारी कंट्री में एक ऐसा राज्य देखने को मिलेगा जिसका एरिया सबसे ज़्यादा बड़ा है, ये याद रखिएगा। ऐसा कौन सा राज्य है हमारी कंट्री में जिसका एरिया सबसे कम है, ये आप लोगों को बताना है। क्वेश्चन काफ़ी आसान है पर लेकिन बताना है, ठीक है। ये टच करती है किसको, किसके साथ में टच ही होता है यहाँ पर राजस्थान। तो राजस्थान पंजाब के साथ में टच ही होता है, इसके साथ में हरियाणा के साथ में, उत्तर प्रदेश के साथ में, मध्य प्रदेश के साथ में और गुजरात के साथ में। तो ये बेसिकली मिलाकर पांच राज्य ऐसे हैं जिसके साथ में टची टची होता है राजस्थान, और सबसे बड़ा एरिया राजस्थान टच करता है पाकिस्तान के साथ में। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट एरिया है। इंटरनेशनल बाउंड्री पाकिस्तान के साथ में हमारी कंट्री में किस राज्य की सबसे ज़्यादा है, अगर कोई आप लोगों से मजे मजे में क्वेश्चन पूछ ले तो आंख बंद करके बोल देना भाई साहब ये छोटे छोटे क्वेश्चन मत पूछा करो हमसे, हम बहुत ही अच्छे लेवल के खिलाड़ी हैं, ठीक है। तो क्या हो गया आंसर, आंसर हो गया यहाँ पर राजस्थान। तो ओरिजिनेट जो होता है यहाँ पर ये बेसिकली कहाँ से, ये पुष्कर है, पुष्कर वैली है कहाँ पर, अरावली रेंज के अंदर में। अब अरावली रेंज भी काफ़ी इंपॉर्टेंट एरिया है, कई बार न्यूज़ में रहते हैं, तो इसका भी आप लोग काफ़ी बड़ा पोर्शन जो है वो राजस्थान में देखने को मिलेगा। अरावली रेंज जो है ये राजस्थान उधर गुजरात से लेकर आप लोगों को दिल्ली तक बेसिकली यहाँ पर देखने को मिलती है, ठीक है। तो अरावली रेंज में नियर अजमेर ये आप लोगों को नजर आएगा।
थार जो डेजर्ट है यहाँ पर बेसिकली ये पोर्शन में भी आप लोगों को देखने को मिलता है और ये बेसिकली रन ऑफ कच्छ वाला रीजन जो है गुजरात में उसके साथ में कनेक्ट देखने को मिलती है। तो टोटल मिलाकर चार सौ पचानवे किलोमीटर लंबा इसका एरिया रहता है जो कि यहाँ पर ये कवर करती है, ठीक है। तो ये बेसिकली लूनी रिवर के बारे में मैंने आप लोगों से बात की। कल को क्वेश्चन पूछ लिया जाए स्टेटिक यहाँ पर रिवर के बारे में, और अगर आप लोग राजस्थान से आते हैं और राजस्थान पीसीएस की भी आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो भी आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये एरिया हो जाता है जो कि आप लोगों के माइंड में क्लैरिटी रखनी है, ठीक है। अभी हम लोगों ने बात की एक रिवर के बारे में जिस रिवर में पानी की कमी की वजह से दिक्कतें देखने को मिल रही है और उसमें पानी की सप्लाई की जा रही है। तो ये तो हो गया रिवर के बारे में। अब बात करेंगे उस जिनावर के बारे में, उस जानवर के बारे में जिसके लिए ये आर्टिकल डिस्कस किया जा रहा है। इसका नाम है यहाँ पर मगर या फिर मार्स क्रोकोडाइल भी आप लोग यहाँ पर इसको बोलते हैं। कई बार आप लोगों से साइंटिफिक नेम पूछ लेते हैं क्योंकि UPSC को चुल रहती है और UPSC जो है उसको काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगते हैं ऐसे ऐसे, और नहीं तो स्टेटमेंट में भी देकर पूछ देती है। और कई बार ऐसे क्वेश्चन जो हैं वो आप लोगों से डायरेक्ट आप लोगों से ऑब्जेक्टिव टाइप किसी भी एग्जाम में बन जाते हैं, ठीक है। तो इसका नाम है यहाँ पर बेसिकली क्रोकोडाइलस, ये है बेसिकली पैलिस्ट्रिस, ठीक है, ठीक है, पैलिस्ट्रिस, ठीक है। तो ये इसका सीपी के नाम से भी आप लोग थोड़ा सा आइडिया रख सकते हैं कि यहाँ पर इसका नाम हो गया। ये नॉर्मली जो है इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अंदर में पाए जाते हैं, कहाँ पर, भूटान के अंदर में, और यहाँ पर म्यांमार के अंदर में ये ऑलरेडी एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, यानी कि यहाँ पर इनकी कहानी जो है वो खत्म हो चुकी है लगभग भूटान और म्यांमार के अंदर में, यानी कि इनकी संख्या जो है वो घटती जा रही है आज के डेट में। रीज़न क्या है? रीज़न यही है कि पानी नहीं बस रहा है, सारी नदियाँ सूखी जा रही हैं, नदियों को कनेक्ट करें जैसे तैसे जिंदा रखने के लिए, और पानी में रहने वाला ये जानवर है तो कैसे जिंदा रह पाएगा, तो ये आप लोगों को समझना पड़ेगा। अगर बात करें प्रोटेक्शन के बारे में तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आईयूसीएन यानी कि international union of conservation of nature के अंदर में इसको थ्रेटन की कैटेगरी में यहाँ पर रखा गया है, ठीक है, थ्रेटन स्पीसीज की कैटेगरी में रखा गया है। सी I T E S जो है इसको अपेंडिक्स वन में रखा गया है, और हमारी कंट्री में जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 है उसमें शेड्यूल वन के अंदर इसको डाला गया है। थ्रेट क्या है? एक तो इनके रहने की जगह जो है वो हम लोग खत्म करते जा रहे हैं, फ्रेगमेंटेड चीज़ें देखने को मिल रही हैं, यानी कि जगह जगह से चीज़ें खत्म होती जा रही हैं, ठीक है। इसी के साथ में कई जगह चीज़ों का ट्रांसफॉर्मेशन किया जा रहा है, कई फिशरी एक्टिविटी की जा रही है वहाँ पर मछलियों के साथ में कई बार इनकी भी जान हाँ, वो नहीं सदमे में पड़ जाती है। इसी के साथ में आप लोगों को देखने को मिलेगा मेडिसिनल पर्पज के लिए भी यूज़ किया जाता है, और कई बार पानी के अंदर भी इतनी ज़्यादा गंदगी मिला दी जाती है, कुछ इंसान मतलब एक तरीके से इंसान क्या वहाँ पर एक तरीके से जानवर तक नहीं बस एक तरीके से जिंदा रह पाते हैं, कंडीशन बड़ी खराब हो जाती है। तो ये आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो ये मैंने बात की किसके बारे में, ये हम लोगों ने बात की यहाँ पर बेसिकली, बेसिकली किसके बारे में, ये है मगर यानी कि मार्स क्रोकोडाइल, ओके। दूसरी कैटेगरी आती है यहाँ पर, इसको बोलते हैं इस्चूरियन और साल्ट वाटर क्रोकोडाइल। तो यहाँ पर इसके बारे में भी आप लोग थोड़ा सा आइडिया रख सकते हैं। पहला मैंने आप लोगों को मार्स क्रोकोडाइल बता दिया, दूसरा है साल्ट वाटर क्रोकोडाइल, इसको बोलते हैं यहाँ पर क्रोकोडाइलस पोरेसस, ठीक है। तो इसका नाम आप लोगों को देखने को मिलेगा। दोनों में डिफरेंस आप लोगों को समझना है, कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पर अगर बात करें इसका हैबिटेट कहाँ है, भितरकनिका जो है पार्क, इसी के साथ में सुंदरबन वेस्ट बंगाल के अंदर में, अंडमान एंड निकोबार वाले एरिया में यहाँ पर ये पाए जाते हैं, और यहाँ पर साउथ एशिया और नॉर्दर्न ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी ये नॉर्मली देखने को मिलते हैं। इनका स्टेटस जो है वो लीस्ट कंसर्न में है यहाँ पर बेसिकली आईयूसीएन के अंदर में अपेंडिक्स वन में रखा गया है, ठीक है। इसी के साथ में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में हमारी कंट्री में इसको शेड्यूल वन में रखा गया है। जो इसको अपेंडिक्स वन में यहाँ पर रखा गया है, बात की जा रही है कि कुछ एरिया ऐसे हैं Australia, Indonesia, Papua New Guinea, जिनको अपेंडिक्स टू में रखा गया, यानी इनकी संख्या ठीक ठाक वहाँ पर देखने को आप लोगों को मिलेगी। तो यानी कि अलग अलग कैटेगरी को अलग अलग रखा गया यहाँ पर। तो थ्रेटन है पहले वाला तो जिसकी हालत खराब है यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा ये लीस्ट कंसर्न की कैटेगरी में है, ठीक है। तीसरे नंबर का होता है घड़ियाल। घड़ियाल क्या रहता है, इसकी चोंच आप लोग को कुछ ऐसी देखने को मिलेगी और ये शाकाहारी जानवर है बेचारा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर अगर बात करें, यहाँ पर अगर घड़ियाल के बारे में एक कई बार आप लोगों ने सुना भी होगा, हमारी कंट्री में इनकी संख्या काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें पड़ गई है, ठीक है। तो यहाँ पर जो घड़ियाल है इनका साइंटिफिक नेम बोला गया है बेसिकली गैंगेटिकस, ठीक है। तो ये बेसिकली गैविलाइस एक, एक गैविलिस जो गैंगेटिकस जो आप लोगों को यहाँ पर इनका नाम देखने को मिलेगा। और जो हैबिटेट के इनके बारे में बात करें तो फ्रेश वाटर जो हिमालयन रिवर है, खासकर चंबल रिवर, जो कि यहाँ पर इनका प्राइमरी हैबिटेट माना जाता है, यानी कि जहाँ पर ये रहती हैं या फिर पाई जाती हैं घड़ियाल, ठीक है। आईयूसीएन में क्रिटिकली इंडेंजर में है, सीआईटीएस में भी इनको अपेंडिक्स वन में और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में इनको बेसिकली शेड्यूल वन में, यानी कि इनकी संख्या जो है वो काफ़ी ज़्यादा खतरे में यहाँ पर पड़ रही है। अभी उड़ीसा के अंदर में यहाँ पर एक प्रोग्राम चलाया गया था जिसमें थाउजेंड रुपये की बात की गई थी, जो महानदी के अंदर यहाँ पर जो भी बेसिन में घड़ियाल को कंजर्व करने का काम करता है, तो उसकी वजह से भी यहाँ पर ये न्यूज़ में आ गया था। तो ये तीनों मैंने इसलिए आप लोगों को यहाँ पर कवर करा दिया क्योंकि इनसे पास्ट भी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं और आगे भी आप लोगों से क्वेश्चन बन सकता है, तो एक एक पॉइंट जो है वो आप लोगों के माइंड में क्लियर होना चाहिए, ठीक है। जैसे क्वेश्चन की अगर बात करूं, UPSC के द्वारा यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया 2010 के अंदर में, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। बात की जा रही है किसके बारे में, बात की जा रही है यहाँ पर भितरकनिका जो कि उड़ीसा के अंदर में है, डेजर्ट नेशनल पार्क राजस्थान के अंदर में है और यहाँ पर एराकुलम ये केरला के अंदर में है। सबसे पहले तो डायरेक्ट भी क्वेश्चन बन सकता है, इनको मैच करने के लिए आ जाए, बताइए राजस्थान में है केरला के अंदर में। तो कल को चलकर अगर इस पोर्शन से भी क्वेश्चन पूछ लेना UPSC ने, तो आप लोग ये मत बोलना क्वेश्चन कहाँ से आ गया, क्योंकि अपने ही क्वेश्चन में से भी क्वेश्चन UPSC निकालने का एक तरीके से शौक रखती है, तो इसके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। अभी यहाँ पर पूछा गया मैच करने के लिए, तो यहाँ पर सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है, ठीक है। इसी के साथ में डेजर्ट नेशनल पार्क के बारे में बात की जा रही है जिसमें ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, और तीसरा यहाँ पर बेसिकली इसके बारे में बात की जा रही है किसके बारे में, ये है हुल्क गिबन। हुल्क गिबन क्या है, एक तरीका बंदर है बेसिकली। ये कहाँ पर पाया जाता है, ये अरुणाचल प्रदेश वाले रीजन में पाया जाता है। तो तीसरी स्टेटमेंट जो है वो आप लोग को बिल्कुल गलत देखने को मिलेगी, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों को पता ही है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है यहाँ पर, तो ये एक काफ़ी एक बड़ा पक्षी है जो कि राजस्थान के अंदर पाया जाता है, ठीक है। तो ये आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। और भितरकनिका नेशनल पार्क के बारे में बात की जा रही है, तो क्रोकोडाइल के बारे में भी हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस किया, तो ये आप लोगों के लिए आंसर, ये आप लोगों के लिए क्वेश्चन हो गया, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया यहाँ पर, आंसर हो गया इसका बी। तो इस तरीके से क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में बन जाते हैं डायरेक्ट। जब मैंने बोला UPSC का बड़ा ही फेवरेट एरिया आप लोग देखते हैं घड़ियाल, इसी के साथ में बात की जा रही है यहाँ पर किसके बारे में, यह है लेदर बैक टर्टल, ठीक है। इसी के साथ में स्वैम्प डियर। तो ये पूछ लिया गया बताइए कौन सा इंडेंजर की कैटेगरी में आता है। तो कहने का मतलब यहाँ पर ये अगर आप लोग को कुछ पोर्शन पता होगा तो आप लोग यहाँ पर कंफ्यूजन में नहीं आएंगे, ठीक है। तो इससे आप लोग समझ सकते हैं। तो यहाँ पर आंसर क्या हो गया, आंसर हो गया यहाँ पर इसका बेसिकली क्या थ्री, ठीक है। हालांकि पुराना क्वेश्चन है यहाँ पर, ये टाइम टू टाइम चीज़ें चेंज होती रहती हैं। जैसे घड़ियाल के बारे में हम लोगों ने बातें की, ठीक है। तो घड़ियाल कहाँ पर यहाँ पर क्रिटिकली इंडेंजर की कैटेगरी में है। और यहाँ पर क्या पूछा गया, यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया इंडेंजर्ड की कैटेगरी में कौन सा आता है, ठीक है। तो घड़ियाल जो है यहाँ पर वो तो नहीं आता है, यानी कि वन तो नहीं आता है यहाँ पर। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर देखते हैं। तो आप लोग कुछ पोर्शन अगर पता होगा तो काफ़ी कुछ आप लोग एलिमिनेट कर सकते हैं, और एलिमिनेट करने के बाद में एक कैलकुलेटेड गैस आप लोग कर सकते हैं क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए एग्जाम में। अब 50% चांस बढ़ गए आप लोग यहाँ पर क्वेश्चन के सोल्व होने के, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं अगर आप लोग आर्टिकल को ढंग से सुनकर और पढ़कर जा रहे हैं तो। जैसे अगर बात करें यहाँ पर एक और क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया, ये 2017 में UPSC के द्वारा बोला गया according to the wild life protection act 1972 कि which of the following art जो following animals can not be hunted by any person except under some provision provided by the law. यानी कि कानून के द्वारा कुछ प्रोविजन प्रोवाइड कराए गए हैं उनको हंट करने के लिए, वरना उनको हंट नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो ये बातें आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसमें क्या बोला गया है, घड़ियाल पूछ लिया, इंडियन वाइल्ड एस पूछ लिया और वाइल्ड बफेलो पूछ लिया। अगर ये सारे के बारे में बात करें तो ये सारे वो जानवर हैं जिनको मना किया जाता है हंट करने से। तो ये आंसर क्या हो गया यहाँ पर, आंसर इसका डी हो गया। अब यहाँ पर एक अलग से क्वेश्चन पूछा गया था इंडियन जो बेसिकली IAS में, यानी कि इंडियन इंजीनियरिंग सर्विसेज में पेपर आया था शायद, ये दो मतलब 15-16 के आसपास का पेपर होगा, मैं एक बार देख रहा था। तो वहां पर क्वेश्चन पूछा गया था कि इंडियन वाइल्ड एस जो सेंचुरी है ये कहाँ पर है, तो ये क्वेश्चन आप लोगों से वहां से पूछ लिया गया निकाल कर। तो चलिए बताइए, देखता हूँ किस किस को पता है। तो इस तरीके से क्वेश्चन जो है UPSC रिपीटेडली इधर का उधर उधर का उधर भी कई बार कर देती है। तो ये क्वेश्चन बना 2017 में, तो कोई कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग चीज़ों को समझा करो, तो ढंग से चीज़ें लेकर चलोगे तो कोई कंफ्यूजन आप लोगों को निकल कर नहीं आएगा। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन 2017 में पूछा गया, थोड़ा डिफरेंट तरीके से, चीजें वही है बस घुमा के पूछ लिया है, ठीक है। यहाँ पर बोला गया कि if you wanted to see gharial in their natural habitat तो which of the following is the best place to visit. Normally पूछा जाता है घड़ियाल कहाँ पर पाए जाते हैं। अब यहाँ पर पूछ लिया अगर आप लोगों को घूमना है और घड़ियाल को देखना है तो आप लोग कहाँ पर जाना पड़ेगा, तो है ना इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। तो अभी आप लोगों को बताया यहाँ पर भितरकनिका बेसिकली इसके बारे में बताया, चंबल रिवर के बारे में बताया, तो ये दोनों मैंने डिस्कस किए। अब यहाँ पर जो भितरकनिका है और जो चंबल रिवर है उनको मैंने अलग अलग एरिया में बताया। तो घड़ियाल के लिए मैंने क्या बताया था आप लोगों को, चंबल रिवर बताया था कि चंबल रिवर में घड़ियाल जो है वो एज ए नेचुरल तौर पर पाया जाता है, चंबल रिवर के तौर पर, ठीक है। आप लोग यहाँ पर देखते हैं तो ये आप लोगों के माइंड में बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। लेकिन अगर पूछ ले आप लोगों से सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल या फिर स्चूरियन क्रोकोडाइल, तो ये भितरकनिका वाले एरिया में हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोगों से क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में, पर लेकिन अगर आप लोगों के माइंड में क्लैरिटी नहीं होगी तो फिर उस चीज़ का कोई मतलब भी नहीं बनता यार। तो पॉइंट टू पॉइंट चीज़ें माइंड में क्लियर करके आप लोगों को चलना है, ताकि जो बातें हैं आप लोगों के माइंड में बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर रहे, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोगों को बिल्कुल पॉइंट को क्लियर करना है। I hope कि आप लोगों के माइंड में चारों के चारों क्वेश्चन भी क्लियर हो गए होंगे, और इसी के साथ में यहाँ पर आंसर बेसिकली इसका भी हो गया, ठीक है। और अगर पूछ लेते हैं यहाँ पर जो स्चूरियन के बारे में तो वो भितरकनिका हो जाता, ठीक है। और ये सारे क्वेश्चन भी आप लोगों के क्लियर हो गए। तो यहाँ पर इस तरीके से आप लोग चीज़ों को तैयार करके चलिएगा, ठीक है। तो ये था बेसिक चीज़ें। आइए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर।
ये आर्टिकल है काफी इंपॉर्टेंट, यहाँ पर आप लोगों से कोई डायरेक्ट पूछ ले कि गो ट्रिपल वन क्या है तो आप लोगों को पता होना चाहिए। इसी के साथ में हैदराबाद के अंदर में अगर आप लोग बेसिकली बात करें तो बात करेंगे उस्मान सागर और इसी के साथ में यहाँ पर हिमायत सागर, ये दो पर्टिकुलर प्रोटेक्टेड एरिया हैं, इनके ऊपर से बेसिकली अभी एक तरीके से जो इनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करा रखी थी वो हटा ली है। तो इसके बारे में भी हम लोग जानेंगे आखिर क्या इसका मतलब आप लोगों को देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये बेसिक चीजें आप लोगों के सामने निकल कर आती है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। UPSC प्रीलिम्स जीएस पेपर टू के अंदर गवर्नेंस का जो पोर्शन है वहां से डायरेक्ट आप लोगों को क्वेश्चन बन सकते हैं, तो बिल्कुल माइंड में क्लैरिटी रखिएगा जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए, कोई भी डाउट आप लोगों के माइंड में इसको लेकर नहीं होना चाहिए। बात करते हैं यहाँ पर एक एक पॉइंट पर जो कि आप लोग क्लियर करके चलेगा। एक और यार इंपॉर्टेंट बात, देखिए जो भी आर्टिकल मैं आप लोगों को डिस्कस करता हूँ ना और क्वेश्चन आप लोगों को बताता हूँ, तो इसका मतलब ये है कि उनसे एग्जाम में क्वेश्चन आप लोगों के पूछे जा चुके हैं और एक्स्ट्रा जो इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराता हूँ स्टैटिक पोर्शन की, उससे आप लोग आगे के लिए अपने आप को तैयार कर सकते हैं कि आगे भी क्वेश्चन बन सकते हैं। क्योंकि जैसे मैंने बताया अभी, जैसे आप लोगों से क्वेश्चन पूछे गए UPSC के द्वारा और मैंने ये बताया कि कैसे कैसे क्वेश्चन और आप लोगों से एग्जाम में बन सकते हैं, तो ये चीज़ें आप लोगों के माइंड में बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, तभी आप लोग चीज़ों को अच्छे लेवल पर अंडरस्टैंड कर पाओगे, ठीक है। तो इनको आप लोग क्लियर करके आगे बढ़ा करो, टॉपिक को ऐसे कवर कर लो ताकि यार यहाँ से तो क्वेश्चन नहीं छोड़ने वाले हैं, ठीक है। अभी क्यों न्यूज़ में यहाँ पर, तो ये जो न्यूज़ निकल कर आ रही है ये निकल कर आ रही है तेलंगाना से। तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं बेसिकली अगर बात करें तेलंगाना के अंदर क्या अभी देखने को मिला उसके बारे में बात करते हैं। तेलंगाना हमारी कंट्री में एक राज्य देखने को मिलेगा जो कि आंध्र प्रदेश से अलग किया गया 2014 में और नया राज्य हमारे देश में यहाँ पर बनाया गया। तो तेलंगाना के बारे में कुछ बातें मैं आप लोग को बताऊंगा अभी यहाँ पर। अभी यहाँ पर जो इन्वायरमेंटलिस्ट हैं यानी कि पर्या जो पर्यावरणविद हैं, यहाँ पर एक पर्यावरणवादी आप लोग बोल सकते हैं या फिर कार्यकर्ता जो भी इस फील्ड में काम करते हैं, उनके द्वारा अभी यहाँ पर गवर्नमेंट को काफी ज्यादा क्रिटिसाइज किया जा रहा है। आखिर गवर्नमेंट ने ऐसा क्या कर दिया, इन लोगों को गुस्सा आ गया। इनको गुस्सा इसलिए आ गया कि 25 साल से यहाँ पर एरिया है जिसको यहाँ पर ओस्मान सागर और हिमायत सागर रिजर्वायर हैदराबाद के अंदर में, जो कि काफी इंपॉर्टेंट एरिया है, उनको प्रोटेक्ट किया गया था कि इसके आसपास में कोई कंस्ट्रक्शन नहीं करेगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पर उसके आसपास में जो कंस्ट्रक्शन का मुद्दा था उस पे से यहाँ पर अभी बेसिकली रिस्ट्रिक्शन हटा लिया है कि कंस्ट्रक्शन वगैरह जो है वो अलाउ यहाँ पर कर दिया गया है। तो इसके चलते जो है यहाँ पर आने वाले टाइम में दिक्कतें देखने को मिल सकती है, तो इसलिए यहाँ पर ये न्यूज़ में आ गया है, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर अभी इसके बारे में आप लोगों से बातें करूंगा। बेसिकली ओस्मान सागर आप लोगों को यहाँ पर ये देखने को मिल रहा है, तो इसी के साथ में हिमायत सागर आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर ये पर्टिकुलर एरिया है जिनसे आप लोगों के डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकते हैं कि कहाँ पर ये पाए जाते हैं। तो माइंड में क्लैरिटी होनी चाहिए तो अच्छे से आप लोग याद यहाँ पर रख पाएंगे। हुसैन सागर लेक के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, ये बेसिकली आप लोगों को देखने को मिलेगी कहाँ पर, ये तेलंगाना के अंदर में। तो कंफ्यूज मत होना, हैदराबाद बेसिकली एरिया होगा जहां पर ये आप लोगों को नजर आएगी, ठीक है। अभी इंपॉर्टेंट मुद्दा क्या है पहले आप लोग ये समझिए। गवर्नमेंट के द्वारा अभी यहाँ पर बेसिकली एक ऑर्डर पास किया गया है जो कि यहाँ पर प्रोटेक्ट करता था दो लेक को, कि उस दो लेक जो हैं उनके ऊपर कोई भी आसपास में कंस्ट्रक्शन का काम नहीं होगा। दो लेक तो आसपास में होगा नहीं, इसी के साथ में उसके 10 किलोमीटर के आसपास में भी कंस्ट्रक्शन का काम नहीं होगा। 1996 में उस टाइम पर तेलंगाना जो था वो आंध्र प्रदेश का पार्ट था, उस टाइम पर यहाँ पर बेसिकली एक एक ऑर्डर लाया गया जिसको गवर्नमेंट ऑर्डर ट्रिपल वन बोला गया, यानी कि गो वन वन वन। इसमें क्या था, कोई भी डेवलपमेंट या फिर कंस्ट्रक्शन आप लोगों को करना है जो ओस्मान सागर या फिर हिमायत सागर लेक के आसपास में, तो उसको मनाही थी, यानी कि आप लोग नहीं करेंगे। अब डेवलपमेंट कैसा, तो देखिए मान लीजिए आप लोग एक बिजनेसमैन है, तो आप लोग क्या बोलेंगे, वाह यार क्या शानदार लेक है, इसके पास में अगर होटल बन जाए तो मजे आ जाए, यानी कि होटल भी क्या होगा, वो बेसिकली लेक के व्यू करता हुआ होटल बनेगा और एक तरीके धड़ाधड़ यहाँ पर मार्केट में या फिर रेजिडेंशियल कोई सोसाइटी वहाँ पर बना दी तो उसका एक अलग से वहाँ पर प्राइस निकल कर आएगा। तो इसमें इंडस्ट्री, रेजिडेंशियल कॉलोनी, होटल वगैरह ये डेवलप किए जा सकते हैं। तो इसके चलते यहाँ पर बातें की गई, पर लेकिन मुद्दा ये निकल कर आया कि यार इसको रोकना पड़ेगा। तो यहाँ पर अगर ऐसा कुछ करना स्टार्ट कर देंगे तो इनकी जो जिंदगी है वो खस्ता हालत हो जाएगी। तो इसके चलते बोला गया यहाँ पर कोई भी ऐसा कंस्ट्रक्शन आप लोगों को नहीं करना है। तो टोटल जो इसका एरिया है वहाँ पर 1.3 लाख एकड़ आप लोगों को देखने को मिलेगा, जिसमें लगभग 84 विलेज भी आप लोगों को यहाँ पर कवर किए जाते हैं। तो यहाँ पर बात की गई इस ऑर्डर के थ्रू, जिसको गो ट्रिपल वन बोला गया, कि कोई भी यहाँ पर ये हरकतें नहीं करेगा, इसको रोकने की बात यहाँ पर की गई। तो इसके चलते पोल्यूशन फ्री रखने की कोशिश इसके लिए की जा रही थी। और जो ये लेक है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है हैदराबाद के लिए, खासकर अगर बात करें तो, जो कि मेन सोर्स भी है यहाँ पर पानी प्रोवाइड कराने का। तो इसके चलते यहाँ पर ये न्यूज़ में था। तो अगर कोई आप लोगों से पूछ ले कि गो वन वन ये बेसिकली ट्रिपल वन गो क्या है यहाँ पर ये, तो 1996 में आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पर प्रोटेक्ट करने के लिए आंध्र प्रदेश के जो ड्रिंकिंग वाटर सोर्स हैं ओस्मान सागर, उसी के साथ में हिमायत सागर, तो इसके लिए ऑर्डर पास किया गया जिसमें चौरासी विलेज भी थे, वहां पर कंस्ट्रक्शन का काम रोका गया और 10 किलोमीटर रेडियस के अंदर में दो वाटर बॉडीज के आसपास में कोई भी छेड़खानी नहीं करेगा। तो ये पर्टिकुलर एक आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछा जा सकता है। बात कर देंगे कि गो वन वन क्या है, बोल देंगे कि आप लोगों यहाँ पर ये कोई सॉफ्टवेयर है, कोई ऐप है, ये किसी मिसाइल का नाम है, ठीक है, ऐसी ऐसी चीज़ें बोलते हैं एग्जाम में। फिर आप लोग बोलते हो यार जिस सुना नहीं है, तो फिर आप लोग के मन में विचार आएंगे अच्छे अच्छे, यार कहीं मिसाइल तो नहीं है, <laughs> पता चला ये किम जोंग उनकी मिसाइल है <laughs> तो आप लोग फिर कंफ्यूजन में आओगे, ठीक है। तो इस तरीके से पता होना चाहिए चीज़ों का। अगर बात करें यहाँ पर जो रिजर्वायर है इसके बारे में बात करें तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाएगा। रिजर्वायर जो है वो क्रिएट किए गए यहाँ पर मूसी, मूसी इसको मूसा भी बोलते हैं, ठीक है, और इसी के साथ में इसको मुचकुंद रिवर के नाम से भी जानते हैं। तो मूसी, मूसा या फिर आप लोगों को यहाँ पर मुचकुंद जो कोई भी नाम देखने को मिले तो ये सारे एक ही इंसान के अलग अलग नाम आप लोगों के सामने, ठीक है। और ये मेजर ट्रिब्यूटरी है किसकी, कृष्णा रिवर की, जो कि यहाँ पर एक तरीके से राजस, जो कि यहाँ पर एक तरीके से हैदराबाद के अंदर बाढ़ न आ जाए उसको प्रोटेक्ट करने के लिए डैम बनाए जाते हैं। आप लोगों को पता है बांध वगैरह क्यों बनाए जाते हैं? नॉर्मली इसके कई सारे रीजन होते हैं। एक तो सबसे बड़ा रीजन तो ये होता है कि उस रीजन में मान लीजिए बाढ़ आ रही है, फ्लड आ रहा है, तो फ्लड को रोका जाए यहाँ पर, किसकी वजह से यहाँ पर त्रासदी न मचे। पॉइंट नंबर टू यहाँ पर ये रहता है, जो अगर कल को चलकर यहाँ पर कल को चलकर यहाँ पर बिजली उत्पादन का भी काम स्टार्ट किया जा सकता है, इस पानी को यूज कर कर इरिगेशन की जा सकती है, इस पानी में मछली पालन किया जा सकता है। तो इसलिए यहाँ पर इसको मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट भी हम लोग बोलते हैं। मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट का मतलब ये होता है कि मल्टीपल चीज़ों के लिए यहाँ पर पर्पज के लिए यहाँ पर ये प्रोजेक्ट जो है वो हम लोग इंप्लीमेंट कर रहे हैं।
उसको मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट की कैटेगरी में हम लोग रख देते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कैटेगरी में आप लोग यहाँ पर देखने को मिलते हैं। जो डैम है यहाँ पर उसके बारे में बात करें तो मेजर फ्लड जो है आप लोगों को यहाँ पर बेसिकली आती थी, तो उसके चलते यहाँ पर बोला गया कि ऐसा कुछ होना चाहिए। तो यहाँ पर बेसिकली महबूब अली खान, ठीक है, जो सिक्स्थ निजाम थे अट्ठारह, यहाँ पर आप लोगों को एक टाइम ड्यूरेशन का भी मैं आइडिया दे देता हूँ बेसिकली, जिनका जो ड्यूरेशन था यहाँ पर ये अट्ठारह सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ ग्यारह, यानी कि 1869 से लेके यहाँ पर 1911 यानी कि 1911 तक यहाँ पर रहे। इन 1908 में यहाँ पर मोर देन 1500 के करीब लोग जो थे उनकी डेथ हुई यहाँ पर इन सब रीजन की वजह से, फ्लड वगैरह की वजह से। तो इसके चलते लगा कि यार कुछ ना कुछ यहाँ पर करना पड़ेगा, तो उस टाइम पर लगा कि काम करते हैं। तो निजाम ओस्मान अली जो खान है उनके द्वारा फिर यहाँ पर जो बेसिकली ये चीज़ें यहाँ पर क्रिएट की गई और ओस्मान सागर जो है वो कंप्लीट किया गया 1921 में। हिमायत सागर जो था वो 1927 में। तो कंफ्यूज मत होना, पहले कौन सा बनाया गया, पहले बनाया गया ओस्मान सागर और फिर आया यहाँ पर हिमायत सागर, ठीक है। तो पहले जो यहाँ पर बनाया गया वो बनाया गया ओस्मान सागर 1920 में और 1927 में हिमायत सागर। तो ये इस तरीके से यहाँ पर आप लोग इसको याद रखते हैं, कल को क्वेश्चन अगर बन जाए। अभी यहाँ पर गो वन वन के बारे में मैंने आप लोगों से बात की, तो तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर जो हैं वो अभी यहाँ पर बोल रहे हैं कि यहाँ पर आज के डेट में कि इनके द्वारा बेसिकली अलग तरीके की चीज़ों को देखा जा रहा है। ये देखिए जैसे जैसे आज के डेट में ना चीज़ें बढ़ रही हैं, कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटी बढ़ रही है, वो सब चीज़ें बढ़ रही हैं, तो कई सारी तरीके से लोग चीज़ों को सोचने लगे हैं। और अभी सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा ये आ रहा है कि चीफ मिनिस्टर साहब यहाँ पर तेलंगाना के ये बोल रहे हैं कि फिलहाल जो है हैदराबाद जो है वो इन दो रिवर के, इन दो जो बेसिकली ये लेक के ऊपर डिपेंड है, यहाँ पर नहीं है, ठीक है। तो ये बातें यहाँ पर बोली जा रही है। अभी यहाँ पर सप्लाई जो है वो अदर रिसोर्सेज से यहाँ पर आती है, इसके ऊपर डिपेंडेंसी नहीं है। यहाँ से जो पानी मिलता है वो ओनली वन परसेंट के करीब यहाँ पर इनके द्वारा बोला जा रहा है, जो रिक्वायरमेंट है उसका वन परसेंट ओनली यहाँ से आता है। बाकी यहाँ पर 600 मिलियन गैलन जो पर डे यहाँ पर रिक्वायरमेंट होती है वो यहाँ पर कृष्णा रिवर और दूसरे जो रिसोर्सेज हैं उससे पानी निकाल कर हम लोग लेकर आते हैं। हाँ, इसकी ये बात नहीं है कि हम लोग इसको पोल्यूट होने देंगे, पोल्यूशन नहीं होने देंगे, पर कंस्ट्रक्शन डेवलपमेंट जो है वो यहाँ पर अलाउ किया जाएगा, जिसके चलते चीज़ें आप लोगों को पैटर्न में देखने को मिलेगी, ठीक है। ऐसा नहीं कि अनऑथराइज्ड अलाउ किया जाएगा, ऑथराइज्ड अलाउ किया जाएगा, जो कि यहाँ पर इनको नुकसान न पहुंचाए। ये बातें चीफ मिनिस्टर साहब बोल रहे हैं। देखिए ये चीफ मिनिस्टर साहब बातें बोल रहे हैं, पता चला पाँच साल के बाद में इनकी कहानी खत्म होगी, कोई और आ गया, उसने उसको अलग तरीके से देखना स्टार्ट कर दिया। तो कई सारी और रिक्वायरमेंट होती है, उनके हिसाब से भी ध्यान में रखकर चीज़ों को चलना पड़ेगा। ये चीज़ें अंडरस्टैंड करने वाली होती है जो कि नॉर्मली पॉलिटिशियन जो है वो इग्नोर कर देते हैं। अभी देखते हैं आगे क्या होता है। यहाँ पर एक्टिविस्ट क्या बोल रहे हैं, जैसे कि डॉक्टर जिनका नाम है यहाँ पर दुबना, दुबना सारवत, इनके द्वारा बोला गया, जो कि प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं बेसिकली किसके, ये वाटर वाटर रिसोर्स काउंसिल के, इनके द्वारा बोला गया कि गवर्नमेंट जो कर रही है यहाँ पर ये काफ़ी दिक्कत वाली बात होगी आने वाले टाइम में, काफ़ी प्रेशर पड़ेगा यहाँ पर, एक काफ़ी प्रेशर यहाँ पर डाला जा रहा है जो कि बिजनेसमैन है वो चाहते हैं यहाँ पर कंस्ट्रक्शन का काम स्टार्ट किया जाए। इसके चलते यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इलीगल कंस्ट्रक्शन आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं और इसकी वजह से यहाँ पर एक पर्टिकुलर रीजन भी है जो कि आप लोग यहाँ पर याद रखते हैं। इसका नाम है मुरुगवानी। मुरुगवानी जो नेशनल पार्क है ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट एरिया है यहाँ पर, जो कि एक तरीके से यहाँ पर एक तरीके से नहीं हीट को एब्जॉर्ब करने का काम करता है। जैसे मान लीजिए दो लेक हो गई यहाँ पर, दो लेक के बीच में यहाँ पर एक नेशनल पार्क आ गया। अब नेशनल पार्क जो है यहाँ पर अगर ये रहता है तो कहीं ना कहीं एक तरीके से जो हीट को एब्जॉर्ब करने का भी काम करता है। जहाँ पर पेड़ पौधे होंगे वहाँ पर थोड़ी ठंडक आप लोगों को नजर आएगी, वहाँ पर कम गर्मी रहती है। तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, शहरों में आप लोग जाएंगे तो इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग है कि लोगों को आज की डेट में जो है छत भी छत भी नसीब में नहीं होती है कि ऊपर उनको चांद सूरज दिख जाए। आज की डेट में सूरज तो फिर भी दिख जाता है पर चांद नहीं लोगों को दिख पाता है, क्योंकि एक टाइम था गाँव में अगर आप लोग जाओगे छतों पर सो सकते हैं, आराम से चांद को निहार सकते हैं, पर लेकिन यहाँ पर वो आप लोगों को चीज़ें देखने को मिलेगी नहीं मिलेगी। हिमायत अली जो मिर्जा है यहाँ पर, जो कि ग्रांडसन है यहाँ पर निजाम के, उनके द्वारा भी यहाँ पर ये अभी रिसेंटली तेलंगाना गवर्नमेंट को लिखा गया, यार ये जो स्क्रैप आप लोग कर रहे हैं, इनके जो हटा रहे हो गो वन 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 का ऑर्डर, ये सही नहीं है और ये काफ़ी ज़्यादा नुकसान देने वाला होगा। तो ये बातें भी यहाँ पर इनके द्वारा बोली गई है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसके बारे में आप लोग यहाँ पर याद रख सकते हैं, ठीक है। कुछ और बातें मैं आप लोग यहाँ पर बता दूं, अगर बात करें यहाँ पर कई सारे कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है, जैसे कि अगर बात करें वोटर जो है वो कहाँ पर है, अगर बात करें कोई आप लोगों से, तो इसके बारे में याद रखिएगा संविधान के अंदर स्टेट लिस्ट में जब आप लोग जाएंगे तो आप लोगों को यहाँ पर एंट्री 17 जो है वो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलती है, ठीक है, यानी कि सेकंड लिस्ट में मैंने आप लोगों को बता रखा है सातवें शेड्यूल के अंदर में तीन लिस्ट है, एक को बोलते हैं सेंट्रल लिस्ट यानी कि केंद्र की सूची, दूसरे को बोलते हैं स्टेट लिस्ट यानी कि राज्य की सूची, तीसरे को बोलते हैं कॉन्करेंट लिस्ट यानी कि समवर्ती सूची। तो यहाँ पर सेंटर कानून बना सकते हैं, यहाँ पर स्टेट कानून बना सकते हैं, यहाँ पर दोनों मिलकर कानून बना सकते हैं। तो जो वोटर है यहाँ पर वो स्टेट लिस्ट के अंदर यहाँ पर रखा गया है। तो यहाँ पर प्रोविजन जो रह गया यहाँ पर पानी के बारे में कुछ एंट्री यहाँ पर भी है कि यहाँ पर 56 जो है वो यूनियन के अंदर भी कुछ आप लोगों को चीज़ देखने को मिलेगी। इसी के साथ में एंट्री 17 जो है स्टेट लिस्ट के अंदर में ये आप लोगों को यहाँ पर नजर आती है कि यहाँ पर एक तरीके से कि वाटर सप्लाई कैसे करनी है, इरिगेशन कैनाल में कैसे चलनी है, वो सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है। इसी के साथ में जो एंट्री 56 में यूनियन के बारे में बात करें तो ये रेगुलेशन के बारे में बात करते हैं इंटर स्टेट रिवर, यानी कि एक राज्य से दूसरे राज्य में रिवर जा रही है तो एक राज्य के हाथ में पावर तो रहेगी नहीं, तो यहाँ पर फिर पावर यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलती है सेंटर के हाथ में भी आ जाती है, ठीक है। तो लिस्ट वन में भी यानी कि सेंटर और स्टेट दोनों लिस्ट में आप लोगों को पानी देखने को मिलेगा जब मैनेजमेंट के बारे में बात हम लोग करते हैं। तो बाकी कृष्णा रिवर के बारे में मैं आप लोगों से कुछ बातें करूँ तो याद रखना सोर्स जो है इसका वो महाबलेश्वर जो कि महाराष्ट्र से होकर चलती है, ठीक है। उसी के साथ में सेकंड बिगेस्ट रिवर है पेनिनसुलर इंडिया की आफ्टर गोदावरी, गोदावरी के बाद में सेकंड यहाँ पर ये एक तरीके से बिगेस्ट रिवर आप लोगों को देखने को मिलेगी। ये बेसिकली चलती हुई चार राज्य से होकर बहती है, महाराष्ट्र से देखने को मिलेगी, कर्नाटका से देखने को मिलेगी, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश से जाकर बे ऑफ बंगाल में यहाँ पर गिर जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। सबसे ज़्यादा रीजन आप लोग यहाँ पर देखते हैं रेस्ट ऑफ द 1300 किलोमीटर के करीब जर्नी जो है तेलंगाना और आंध्र प्रदेश से आप लोगों को देखने को मिलेगी। महाराष्ट्र और यहाँ पर बेसिकली अगर बात करें इसमें भी अच्छा खासा पोर्शन है इसका कर्नाटक के अंदर भी। बाकी ये ट्रिब्यूटरी है, कई बार पूछ लिया जाता है, तुंगभद्रा हो गया, इसी के साथ में यहाँ पर मालाप्रभा हो गया। तो ये रटनी नहीं है, हल्का सा इनके बारे में याद रख लीजिएगा, कई बार पूछ लिया जाए तो आप लोग कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी ट्रिब्यूटरी भी आप लोगों के सामने है।
बाकी अगर जैसे मैंने अभी आप लोगों को बताया स्टेट लिस्ट के अंदर में, तो याद रखिएगा शेड्यूल जो सेवन्थ है यहाँ पर, ये इसके अंदर में तीनों की तीनों लिस्ट यहाँ पर दे रखी है, तो ये आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और शेड्यूल को याद रखने की ट्रिक भी यहाँ पर बेसिकली आप लोगों के लिए यहाँ पर डाली गई है। जैसे यहाँ पर देखते हैं टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम, ठीक है, तो टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम जो है इसके बेस पर आप लोग यहाँ पर शेड्यूल को याद रखते हैं। टोटल बारह शेड्यूल है यहाँ पर। टी का मतलब टेरिटरी हो गया, यहाँ पर ई का मतलब हो गया एमोल्यूमेंट्स, जो भी यहाँ पर इनको फैसिलिटीज प्रोवाइड कराई जाती है, ठीक है, ये देखने को मिलेगा यहाँ पर सबको, जो गवर्नर्स वगैरह सारे रहते हैं। तो ये सारे मैंने एक शॉर्ट फॉर्म भी यहाँ पर बेसिकली आप लोगों के लिए यहाँ पर एक तरीके से रखी गई है, जिसको आप लोग यहाँ पर याद रख सकते हैं। कल को मैच करने के लिए आता है, जैसे एंटी डिफेक्शन कानून के बारे में पूछ ले तो दसवें शेड्यूल में यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। इलेवंथ और ट्वेल्थ में क्या क्या आ गया, पंचायत और म्यूनसिपैलिटी आ गया। तो ये सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि रेगुलरली अगर आप लोग लेक्चर सुनोगे तो ये चीज़ें जो हैं वो आप लोग की रिवाइज होती रहती हैं। तो इस तरीके से आप लोग इनको देख सकते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पोर्शन ही हो जाता है, तो माइंड में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। कुछ क्वेश्चन आप लोगों के सामने जो कि आप लोग अटेम्प्ट करने हैं, देखता हूं अब सही आंसर यहाँ पर कौन देता है, ठीक है। क्वेश्चन है यहाँ पर बात की जा रही है कि which of the following are the tributary of Krishna river, तो ये आप लोगों को बताना है। बात की जा रही है तुंगभद्रा, भीमा, इसी के साथ में वरना, इसी के साथ में दूधगंगा, ठीक है। तो सही आंसर यहाँ पर क्या है, A B C F D. तो ये अभी मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताई, तो आंसर क्या होगा अगर आप लोग बात करें यहाँ पर, तो आंसर आप लोगों के सामने यहाँ पर ये सारी की सारी रिवर आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी, तो आंसर इसका डी हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से समझ सकते हैं। तो काफी डिटेल में यहाँ पर ये सारी चीजें अभी डिस्कस की आप लोगों को, कोई कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें, consider the following statement with reference to Krishna river, ठीक है। ये ओरिजिनेट होती है कहां पर, यहाँ पर त्रिम, यहाँ पर त्र्यंबकेश्वर जो नासिक महाराष्ट्र से। दूसरा बोल गया सेकंड बिगेस्ट रिवर आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी पेनिनसुलर आफ्टर गोदावरी। इसी के साथ में चार राज्य से होकर बहती है, महाराष्ट्र, कर्नाटका, इसी के साथ में तेलंगाना, आंध्र प्रदेश। तो सही आंसर यहाँ पर क्या हो गया, A B C F D अगर पूछा जाए तो सही आंसर क्या हो गया यहाँ पर अगर बात करूँ मैं आप लोगों से, अभी बताया कहाँ से बहती है यहाँ पर, यहाँ से तो नहीं बताया था, तो अभी आप लोगों को बताया था क्या, आप लोग यहाँ पर देखिए महाबलेश्वर बताया था, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट गलत होगी, अब सेकंड और थर्ड यहाँ पर बिल्कुल सही होगी और आंसर यहाँ पर इसका ये हो गया। डायरेक्ट क्वेश्चन इस तरीके से एग्जाम में आप लोगों का बन सकता है, क्यों? ये इनडायरेक्ट वे में बोलूँ तो जियोग्राफी का स्टेटिक पोर्शन आप लोगों का यहाँ पर कवर हो रहा है जब रिवर के बारे में आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। देखिए न्यूज़ थी यहाँ पर पॉलिटिकल, उसका एंगल बताया मैंने आप लोगों को, जियोग्राफिकल, इसी के साथ में बैकग्राउंड स्टेटिक इन्फॉर्मेशन आप लोगों को बता दी। तो ये होता है पढ़ने का तरीका, ठीक है। आगे चलते हैं, यहाँ पर बात की जा रही है provision to allocation of the seat in the जो काउंसिल ऑफ यानी कि राज्यसभा के अंदर में किसके अंदर मेंशन किया गया है, schedule one, schedule two, schedule third, schedule four. तो ये भी आप लोगों को मैंने बताया यहाँ पर। तो आंसर क्या है यहाँ पर शेड्यूल फोर आप लोगों को देखने को मिलेगा बेसिकली, जिसके अंदर में यहाँ पर बात करते हैं कि एलोकेशन ऑफ द राज्यसभा के सीट के लिए जहाँ पर सीटें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये क्वेश्चन है आप लोगों से, यहाँ पर इस तरीके से क्वेश्चन आप लोगों के लिए बनाए जाते हैं ताकि ढंग से आप लोग चीज़ों को देख सकें। देखिए सबसे ज़्यादा जो मेहनत लगती है वो ये क्वेश्चन फॉर्मेशन में आप लोगों को देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये काफ़ी टफ प्रोसीजर होता है। पहले मैं आप लोगों के लिए क्विज रखा करता था तो क्विज आसान था, वहाँ पर एक एक लाइन चिपका दी आप लोगों के लिए और कोई दिक्कत नहीं है। पर अब यहाँ पर क्वेश्चन फॉर्म के आते हैं तो यहाँ पर कई सारे बच्चों के द्वारा काफ़ी लंबे समय से रिक्वेस्ट की जा रही थी, सर क्विज को क्वेश्चन की फॉर्म में रिप्लेस कर दो।
अभी क्वेश्चन भी आप लोग के लगभग छः सात आठ क्वेश्चन आराम से हो जाते हैं, पर लेकिन इनमें इतना ही टाइम यहाँ पर लगता है जितना नॉर्मली पीपीटी बनाने में कई बार लगता है, ठीक है। तो ये आप लोगों के लिए एक्स्ट्रा मेहनत जो की जा रही है ये इसीलिए की जा रही है ताकि एग्जाम में आप लोगों को दिक्कत फेस ना हो, ठीक है। तो ये बेसिक पर्पज है, तो इसको आप लोग अच्छे से एंजॉय कीजिए। कोई भी कंफ्यूजन हुआ करे तो उसके बारे में आप लोग बताएगा, उस कंफ्यूजन को दूर किया जाएगा, ठीक है। तो ये थी बेसिक इन्फॉर्मेशन। आइए अब आगे बढ़ते हैं। काफी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है यहाँ पर, डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है, डिटेल में डिस्कस करूंगा, कई सारी बातें आप लोगों को बताऊंगा। प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के द्वारा ये न्यूज़ कवर की गई खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम के बारे में। अभी यूनिवर्सिटी गेम खेलो इंडिया यहाँ पर स्टार्ट हो रहे हैं, 24 अप्रैल से यहाँ पर स्टार्ट हुए और 3 मई तक यहाँ पर चलने वाले हैं। कई सारे बच्चे अब तक भी बर्थडे विशेज भेज रहे हैं। <laughs> हो गया यार, आप पढ़ाई कर लो, ठीक है। कई सारे बच्चे सर याद नहीं रहा, कोई नहीं यार, क्या हो गया सर याद नहीं रहा। एक बच्चा कह रहा है सर बहुत बड़ी गलती हो गई याद नहीं रहा। गलती कुछ नहीं हुई है मेरे दोस्त, अगले साल फिर आएगा, हर साल आता है, ठीक है। तो इतना बड़ा उसको मत बनाओ कि हाँ मतलब कि ऐसा कि याद नहीं रहा गलती होगी। गलती वो होगी अगर पढ़ाई नहीं करोगे, ठीक है। तो पढ़ाई पर फोकस करो अपना, वो ज़्यादा जरूरी है। और एक बच्चा पूछ रहा है सर आपको गिफ्ट देना था, तो गिफ्ट के लिए मैंने बताया ना बहुत सारी चीज़ें हैं गिफ्ट देने के लिए। आप लोग बस बेसिकली पक्षियों के लिए अपनी छत पर पानी रख दो, वो मेरे लिए गिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। आप लोग सिलेक्शन लो, वो मेरे लिए गिफ्ट हो जाएगा। आप लोग जिस एडमिनिस्ट्रेशन में जहाँ पर जाकर बैठोगे जॉब करने के लिए, वहाँ पर करप्शन ना करो, वो मेरे लिए गिफ्ट हो जाएगा। किसी को आप लोग किताब दिला सकते हो, वो मेरे लिए गिफ्ट हो जाएगा। तो ये काम आप लोग करो, ये सारे मेरे लिए गिफ्ट हैं, ठीक है। देखो यार मुझे ना बेसिकली जब तक मैं अकेला काम कर रहा हूँ मुझे पैसे की रिक्वायरमेंट नहीं है। कल को चलकर टीम बन जाए तो समझ में आता है कि हाँ यार उनका खर्चा रहेगा, उनका घर गृहस्थी चलेगी, उन वो काम करेंगे। इससे आप लोग मान लो कल को मेरे साथ जुड़ने लगो, ठीक है, कि सर चलो एक तरीके से अच्छे लेवल पर काम करते हैं उस तरीके से, तो वहाँ पर रिक्वायरमेंट होती है इन सब चीज़ों की, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर मैं अकेला काम कर रहा हूँ तो मेरी आवश्यकताएं कम है। उन्हें कहते हैं एक डायलॉग है आप लोग का, मेरी मतलब मेरे ज़मीर में मेरी ज़रूरतें कम है इसलिए मेरे ज़मीर में दम है, ठीक है। तो वो वाला फंडा आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो यानी कि जितनी मेरी ज़रूरतें हैं वो मेरी पूरी हो रही हैं, तो मुझे ज़्यादा रिक्वायरमेंट है नहीं, तो इसलिए यहाँ पर आप लोगों को ये चीज़ें प्रोवाइड कराई जाती हैं, ठीक है। क्योंकि मुझे ऐसा कुछ लगता नहीं है ज़्यादा इससे मेरा मतलब कि मुझे इससे ज़्यादा जितनी चीज़ें मुझे मिले हैं, जितने जितने मेरे पास में हैं, उससे ज़्यादा मुझे रिक्वायरमेंट है। हाँ कल को चलकर एक अलग चीज़ें बनती हैं तो वो एक अलग चीज़ें हो जाती हैं फिर, पर फिलहाल के लिए पिछले पाँच छः सालों से जो चीज़ें चल रही हैं उसमें मुझे कभी फील ऐसा हुआ नहीं कि मेरी रिक्वायरमेंट इससे ज़्यादा है। मुझे हाँ जितना मुझे मन करता है मैं उतना पढ़ाता हूँ, आप लोगों को दिल से पढ़ाता हूँ, वो चीज़ें हैं तो आप लोग इंजॉय करते रहिए अच्छे से, ठीक है। तो ये हैं कुछ बातें, तो आप लोग अच्छे से इंजॉय कीजिए। और हाँ एक तरीके से जैसे कि नहीं कि एक तरीके से कोई आप लोगों से अगर हेल्प मांगे, हेल्प भी उसकी उस तरीके से करनी है ताकि आप लोग अपने पेरेंट्स का पैसा बर्बाद ना करो, ठीक है। आप लोगों को ये भी देखना है थोड़ा सा, यानी कि अपने माँ बाप की कमाई है, खुद से कम कमाए गए पैसे को आप लोग अपने हिसाब से खर्च कर सकते हैं, पर माँ बाप का कमाया गया पैसा है उसको ज़रूरत के लिए यूज़ करना है, ठीक है। अपने पैसे में आप लोग इंजॉय कर सकते हो, ये बात हमेशा ध्यान रखिएगा, ठीक है। पढ़ाई में आप लोग इन्वेस्ट कर सकते हो अपने पैसे को, माँ बाप के पैसे को, पर लेकिन किसी की हेल्प करनी है उसमें कोशिश करो अपने पैसे से हेल्प करो, ना कि माँ बाप के पैसे से। तो ये मैं आप लोगों को हमेशा बोलना चाहूँगा। हाँ पर लेकिन ऐसा नहीं कि कोई मर रहा है तो एक तरीके से उसको बेसिकली अगर कुछ हेल्प करनी है वो एक अलग बात हो जाती है। तो चीज़ों को थोड़ा सा अंडरस्टैंड करो करो इस तरीके से, यानी कि ऐसा नहीं किसी के गलत इंसान के भी आप लोग कब्जे में आ गए, वो आप लोगों को अपने सीधेपन का आप लोगों का फ़ायदा उठा रहा है, तो वो भी चीज़ें थोड़ी सी आप लोगों को देखनी पड़ेगी, ठीक है।
आगे चलते हैं, यहाँ पर ये अभी बात की जा रही है हमारी कंट्री में जो आज के डेट में यूथ अफेयर और स्पोर्ट मिनिस्टर जिनका नाम है अनुराग ठाकुर, उनके द्वारा अभी यहाँ पर बेसिकली जो अभी यहाँ पर एक तरीके से एक जैन यूनिवर्सिटी ग्लोबल कैंपस है, वहाँ पर अभी यहाँ पर थर्टीन जो डिसिप्लिन हो रहे हैं उसके चलते यहाँ पर बात की जा रही है। इसमें एडिशन अभी किया जा रहा है कई सारी चीज़ों का जिसमें आप लोग याद रखते हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों को क्वेश्चन भी यहाँ पर पूछा जा सकता है कौन कौन से जो नए गेम है वहाँ पर वो ऐड किए जा रहे हैं। तो यहाँ पर एक है जिसका नाम है यहाँ पर मल्लखंबा, ठीक है, और एक है मल्लखंबा, ठीक है, एक है यहाँ पर योगासना। तो ये एडिशन अभी देखने को मिलेगा जो यहाँ पर अभी नए गेम आप लोग को देखने को मिल रहे हैं, तो उसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है, ठीक है। तो ये जो आप लोगों को यहाँ पर इसके बारे में सारी बातें आप लोगों को बताऊंगा अभी, एक एक पॉइंट आप लोगों के माइंड में क्लियर हो जाएगा, जिससे कोई डाउट आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। सबसे पहले खेलो इंडिया के बारे में बात करता हूँ। खेलो इंडिया जो गेम है ये बेसिकली हमारी कंट्री में स्पोर्ट कल्चर को रिवाइव करने की कोशिश की गई ग्राउंड रूट लेवल पर, ताकि कल को चलकर स्पोर्ट जो है अगर कोई खेलना चाहता है तो ये ना बोले कि पहले एक, एक कहावत ना थी कि खेलोगे कूदोगे बनोगे खराब, पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, तो उससे थोड़ा सा दूर हटाने की कोशिश की गई है। अब ये समझाने की कोशिश की गई है कि खेल कूद कर भी आप लोग नवाब बन सकते हो, तो उसके चलते एक, एक तरीके से सपोर्ट किया जा रहा है यहाँ पर। तो मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर और जो स्पोर्ट है वो यहाँ पर काम कर रही है। एनुअल फाइनेंशियल असिस्टेंट जो है यहाँ पर इसके लिए पाँच lakh per annum for the आठ साल के लिए दिया जाता है अगर कोई यहाँ पर प्रॉपर वे में टैलेंटेड प्लेयर काम करता है। तो हाई पावर्ड कमेटी जो है वो यहाँ पर इन चीज़ों को देखती है। अब तक यहाँ पर अगर बात करें पहले नंबर का संस्करण इसका स्टार्ट किया गया था बेसिकली दो हज़ार अट्ठारह में, जो कि दिल्ली के द्वारा होस्ट किया गया था। दूसरे नंबर का यहाँ पर पुणे महाराष्ट्र के द्वारा होस्ट किया गया। तीसरे नंबर का दो हज़ार बीस में गुवाहाटी के द्वारा होस्ट किया गया। चौथे नंबर का कोविड नाइन्टीन के चलते जो कि हरियाणा में होने वाला था ये यहाँ पर नहीं हो पाया। पांचवें नंबर का भी हो रहा है कहाँ पर, ये हो रहा है बेसिकली भोपाल में, मध्य प्रदेश के अंदर में। इसमें कुछ बातें आप लोग याद रखते हैं। अगर बात करें यहाँ पर फर्स्ट जो टीम थी यहाँ पर हरियाणा थी जब दिल्ली में हुए, और इसी के साथ महाराष्ट्र दूसरे नंबर पर और दिल्ली तीसरे नंबर पर। दूसरी बार जब हुआ यहाँ पर तो महाराष्ट्र पहले नंबर पर आ गए, हरियाणा दूसरे पर, दिल्ली तीसरे पर। तीसरी बार में जब हुआ यहाँ पर महाराष्ट्र फिर से पहले पर बनी रही और हरियाणा और दिल्ली जो है वो यहाँ पर बरकरार रहे। यानी कि दूसरी बार में कोई चेंज देखने को नहीं मिला, यानी कि पुणे और जो गुवाहाटी के अंदर में हुआ उसमें सेम कंडीशन थी यहाँ पर, महाराष्ट्र पहला, हरियाणा दूसरा और दिल्ली तीसरा, ठीक है। और पहले वाले में यहाँ पर था हरियाणा पहले नंबर पर, दिल्ली हमेशा तीसरे पर रहा है। अभी देखो यहाँ पर कोई पोजीशन चेंज हो सकती है कि आप लोग क्या लगता है आपकी बार कौन रहेगा, महाराष्ट्र रहेगा पहले पर या फिर हरियाणा या फिर दिल्ली यहाँ पर दांव मार सकता है, तो इसके बारे में आप लोग बताएगा। आगे बात करें यहाँ पर खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम के बारे में, तो ये मल्टी स्पोर्ट इवेंट आप लोगों को इंडिया के अंदर देखने को मिलता है। फर्स्ट एवर जो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम उड़ीसा में यहाँ पर फरवरी दो हज़ार बाईस में यहाँ पर बेसिकली लॉन्च किए गए थे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा, दो हज़ार बीस में, सॉरी बाईस फरवरी को, ठीक है। स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया जो है यहाँ पर, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ जो यूथ अफेयर के साथ मिलकर यहाँ पर एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटी और इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के साथ मिलकर यहाँ पर काम करते हैं, इनको ऑर्गेनाइज कराते हैं ताकि सही लेवल पर हमारी कंट्री में कॉम्पिटिशन बना रह सके। खेलो इंडिया यूथ जो गेम है यहाँ पर ये थर्ड एडिशन अभी आप लोगों को इनका देखने को मिलता, ठीक है। इसके चलते यहाँ पर हमारी कंट्री में अठारह से लेकर पच्चीस जो एज के जो ग्रुप के बच्चे हैं उनको तैयार किया था अच्छे लेवल पर ताकि चीज़ें सही डायरेक्शन में लेकर चली जा सके, ठीक है। इसके अंदर भी अगर बात करें पहला बीस में, फिर यहाँ पर जो बेसिकली 21 और 22 में भी यहाँ पर देखने को मिल रहा है, जो कि पोस्टपोन कर दिया गया था 21 में 22 में भी देखने को मिल रहा है। तो कर्नाटका के अंदर जो जैन यूनिवर्सिटी है वहाँ पर आप लोगों को ये समझ अभी यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये इसके बारे में आप लोग देखिएगा। तो ये कुछ ऐसी बातें हैं जिसके बारे में क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, तो कोई कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये थी कुछ बातें इसके बारे में। आइए अब आगे बढ़ते हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, यहाँ पर बिजनेस स्टैंडर्ड के अंदर कवर की गई है। जापान और रसिया जो है वो आपस में सींग लड़ा रहे हैं, उसकी वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में आ गई है, ठीक है। तो ये आज न्यूज़ जो है आप लोग की UPSC prelims GS paper two international issue और इंपैक्ट ऑन इंडिया के रिलेटेड आप लोग यहाँ पर इसको कवर कर सकते हैं। बात करेंगे यहाँ पर जापान और रसिया के रिलेशन के बारे में। दोनों कंट्री के रिलेशन जो है वो इंडिया के साथ में काफ़ी अच्छे हैं, पर लेकिन आपस में इनके रिलेशन जो है वो कई बार सदमे में आप लोग को नजर आते हैं। एग्जैक्ट लोकेशन अगर आप लोग यहाँ पर देखोगे तो ये हो गया रसिया और यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलेगा जापान। इसके ऊपर है यहाँ पर कुरिल आइलैंड्स, ठीक है। तो ये कुरिल आइलैंड्स है जिनको लेकर दोनों लड़ रहे हैं। अगर अपनी कंट्री कंपेयर में आप लोग यहाँ पर देखोगे तो ये है अपनी प्यारी कंट्री, यहाँ से थोड़ा सा ऊपर जाओगे तो इस पर्टिकुलर एरिया की बात की जा रही है। अपनी कंट्री के रेफरेंस में आप लोग चीज़ों को जरूर देखा करो। अगर याद रखनी है तो मैप को तैयार करने का सबसे अच्छा तरीका होता है कि अपने रेफरेंस में चीज़ों को देखना, ठीक है। अगर बात करें, जापान ने बोला कि चार आइलैंड है जिसका ओनरशिप डिस्प्यूट देखने को मिल रहा है रसिया के साथ में, यानी कि जापान बोल रहा है हमारे हैं, पर लेकिन रसिया इनको अपना बताता है। तो इसके चलते यहाँ पर एक साइड में रसिया अभी यूक्रेन के साथ में झड़प रहा है। अभी यहाँ पर एक रीजन और आप लोगों को देखने को मिलेगा, तो रसिया का भी कई सारे एरिया में बॉर्डर डिस्प्यूट है। तो आगे चलकर और भी कई सारे ऐसे इश्यूज बन सकते हैं जिसके बारे में आप लोग यहाँ पर याद रख सकते हैं। और दोनों के बीच में जो यहाँ पर डिस्प्यूट देखने को मिलता है तो क्वेश्चन ही बन सकता है किन दो कंट्री के बीच में यहाँ पर लड़ाई है, तो जापान और रसिया के बीच में लड़ाई है। सोवरेनिटी है साउथ कुरिल जो आइलैंड को लेकर कि किसके आइलैंड है। साउथ जो कुरिल आइलैंड है यहाँ पर, ये इसमें कई सारे आप लोगों को देखने को मिलेंगे। जैसे बात की जा रही है इटोरोफू आइलैंड, इसी के साथ में यहाँ पर बात की जा रही है कोनाश्री आइलैंड, नेक्स्ट बात की जा रही है यहाँ पर सिकोतन आइलैंड और इसी के साथ में यहाँ पर हाबोमी आइलैंड। तो ये इसी का पार्ट है कुरिल आइलैंड के जो चार आइलैंड है यहाँ पर, जो पर यहाँ पर देखने को मिलते हैं। ये आइलैंड क्लेम किया जाता है जापान के द्वारा, पर लेकिन ऑक्यूपाई किए गए रशिया के द्वारा। उस टाइम पर सोवियत जो यूनियन हुआ करता था ना, यूएसएसआर, उसके कंट्रोल में आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अगर बात करें तो बात कहते हैं 1945 में इनके द्वारा यहाँ पर कंट्रोल किए गए थे, जो कि पहले जापान के अंडर हुआ करते थे। तो वर्ल्ड वॉर सेकंड के टाइम की बात की जा रही है। अब ये यहाँ पर बेसिकली रशिया के कंट्रोल में आप लोगों को नजर आएंगे। तो इसके चलते जापान बेसिकली यहाँ पर बातें कर रहा है। जापान जो है यहाँ पर वो स्टिल क्लेम करता है हिस्टोरिकल राइट इनके ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पर सोवियत यूनियन जो है वो इसके ऊपर अपना कंट्रोल करता है। तो ये कई बार आप लोगों को देखने को मिलता है, जापान अपनी बताता है, सोवियत यूनियन बताता है रिटर्न कर दो हमको, ठीक है। तो ये बातें चलती है। 2018 में रशिया प्रेसिडेंट जापानी प्राइम मिनिस्टर जो है वो मिले भी थे यहाँ पर ईस्ट इंडिया समिट में, डिसाइड किया था टेरिटोरियल डिस्प्यूट को सेटल करने के लिए, और नेगोशिएशन को एक तरीके से एग्री भी हो गए थे, ठीक है। पर लेकिन चीज़ें जो हैं वो इस तरीके से चल नहीं पाती हैं, फिर कोई ना कोई इशू देखने को मिलता है। तो 2019 में जापान के पीएम के द्वारा क्लियर किया गया कि not in the favour of withdrawing control over island, ठीक है। तो ये बेसिकली लड़ाई देखने को मिलती है ना जब इस तरीके की दिक्कतें निकल कर आती है।
तो डिप्लोमेटिक जो ब्लू बुक के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है, तो डिप्लोमेटिक जो ब्लू बुक है जापान में एनुअल रिपोर्ट रहती है जापान फॉरेन पॉलिसीज को लेकर, ठीक है। तो उसमें भी अगर बात करें तो यहाँ पर ये चीज़ें पब्लिश की जाती है, तो पब्लिश की जाती है हर साल यहाँ पर, ये याद रखिएगा। तो उसके अंदर भी यहाँ पर ये इसको अपना बताते हैं, तो इसके चलते यहाँ पर कई सारी बातें आप लोगों को देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये है बेसिकली एग्जैक्ट एरिया जो मैंने आप लोगों को यहाँ पर दिखा दिया कुरिल आइलैंड का, ठीक है। तो ये आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, कई बार क्वेश्चन यहाँ पर पूछ ले जाते हैं जिससे आप लोग समझ सकते हैं। रसिया की दादागिरी चल रही है यहाँ पर, ऐसा बोल सकते हैं। नीचे सी ऑफ जापान देखने को मिलेगा, सी ऑफ ओकातास, सी ऑफ ओ, सी ऑफ ओखोतास, ठीक है। तो ये आप लोगों को यहाँ पर सी देखने को मिलेगा। इसी के पास में कुरिल आइलैंड है जो कि दोनों के बीच में यहाँ पर लड़ाई का रीजन रहते हैं, ठीक है। एक और यहाँ पर इंपॉर्टेंट और छोटी सी न्यूज़ है, हालांकि ये बेसिकली APEDA और इसी के साथ में मिलकर यहाँ पर काम करें NRDC। तो ये द इकोनॉमिक्स टाइम्स के अंदर यहाँ पर कवर किया गया। तो क्या क्या बातें यहाँ पर इसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। APEDA के बारे में अगर आप लोगों से बातें करूँ तो आप लोग यहाँ पर समझ पाएंगे। इसको बोलते हैं agriculture and processed food product export development, जो बेसिकली अथॉरिटी है। गवर्नमेंट ऑफ जो यहाँ पर ministry of commerce and industry के अंडर आप लोगों को देखने को मिलेगी। ये जो काम करती है हमारी कंट्री में, जो भी जैसे कि आप लोगों ने जो गेहूं है उससे आप लोगों ने ब्रेड बना दिए, तो आप ब्रेड को एक्सपोर्ट करने का आप लोग बातें कर रहे हो, तो एक तरीके से ऐसे काम आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, एक तरीके से जो प्रोडक्ट होते हैं उनके एक्सपोर्ट करने का काम किया जाता है। और इसके चलते जो भी हमारी कंट्री में एलाइड सेक्टर है एग्रीकल्चर के, उसमें काफ़ी ज़्यादा फायदा यहाँ पर देखने को मिलता है। अभी यहाँ पर दोनों ने मिलकर यानी कि मिलकर काम कर रहे हैं। यहाँ पर एमओयू साइन किया गया नेशनल रिसर्च डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के साथ में कि कैसे हम लोग यहाँ पर एलाइड सेक्टर को साथ में लेकर चल सकते हैं। तो यहाँ पर जो कहानियाँ लिखी गई है उसमें ये बताया गया कि एग्रीकल्चर उसके अलाइड सेक्टर को कैसे हम लोग बढ़ा सकते हैं ताकि जीरो कार्बन एमिशन देखने को मिले और प्रोसेसिंग यहाँ पर बढ़े और हमारी कंट्री का एक्सपोर्ट बढ़े। तो मिलकर यहाँ पर काम किया जाएगा इनके द्वारा। एग्रीकल्चर और अलाइड सेक्टर का मतलब क्या होता है? एग्रीकल्चर तो आप लोग जानते हैं, खेतों में चीज़ें उगाते हैं और फिर वहाँ से अपना बेसिकली माल मसाला निकाल कर लेकर आते हैं, बेचते हैं और खाते हैं, कमाते हैं। पर लेकिन अलाइड सेक्टर का मतलब होता है जैसे कि पशुपालन कर लिया एग्रीकल्चर के साथ में, मछली पालन कर लिया एग्रीकल्चर के साथ में, ठीक है, ये आप लोग देखते हैं यहाँ पर, या फिर कोई और यहाँ पर जैसे कि मधुमक्खी पालन कर लिया एग्रीकल्चर के साथ में, यहाँ पर फल फ्रूट्स वगैरह लगा लिए, तो ये अलाइड सेक्टर होते हैं एग्रीकल्चर के साथ में। बोला जाता है किसानों को इनके ऊपर भी फोकस देना चाहिए ताकि कल को चलकर कोई दिक्कत रहे तो किसानों की रोजी रोटी न रुके, वो चलती रहे। इसी के चलते यहाँ पर आप लोगों को पता है एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट को भी बढ़ाने की बात की जाती है। काफ़ी अच्छे लेवल पर हमारी कंट्री में एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी भी लाई गई थी, जिसके चलते हम लोग एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट को अभी काफ़ी अच्छे लेवल पर बेच भी रहे हैं। गेहूं के बारे में आप लोगों को पता ही है, यहाँ पर अभी हम लोगों ने अलग अलग कंट्री को बेचना स्टार्ट किया है। तो आगे आने वाले टाइम में और भी अपॉर्चुनिटी हमारे पास में, तो हम लोग को उसके लिए तैयार रहना पड़ेगा। प्रॉपर रिसर्च के साथ में, प्रॉपर एक पॉलिसी के साथ में हम लोग को आना पड़ेगा अगर हम लोग अच्छा रिजल्ट निकाल कर लाना चाहते हैं तो, ठीक है। तो ये बातें हैं यहाँ पर, ओके। तो क्या क्या हम लोगों ने डिस्कस किया? सबसे पहले हम लोगों ने एक इंपॉर्टेंट कोटेशन देखी जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट थी यहाँ पर, ठीक है। इसी के साथ में एक इंपॉर्टेंट डे के बारे में आप लोगों से बात की। और रेगुलर ये दो वीडियो देखने को मिलती है अगर आप लोग करंट अफेयर के साथ में स्टैटिक पोर्शन कवर करना चाहते हैं तो ये दो वीडियो अपनी लाइफ का पार्ट बना सकते हैं। क्रोकोडाइल रिवर, इसी के साथ में हम लोगों ने बातें की यहाँ पर कई सारी, तीन उसके बारे में बताया आप लोगों को, मगरमच्छ और क्रोकोडाइल के बारे में। और यहाँ पर एक तरीके से क्वेश्चन भी थे आप लोगों के सामने जो कि हम लोगों ने डिस्कस किए, चार क्वेश्चन हम लोगों ने यहाँ पर देखे, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर ये हम लोगों ने डिस्कस किया जी ओ जी ओ ट्रिपल वन के बारे में, और यहाँ पर इसके बारे में डिटेल में इन्फॉर्मेशन आप लोगों को बताई, क्या क्या इशूज़ हैं वो भी सारी आप लोगों को चीज़ें समझाई। कुछ आप लोगों को पॉलिटी का बेसिक भी आप लोगों को बताएं यहाँ पर, जिससे डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाते हैं। एक ज्योग्राफी का पोर्शन जो कि कृष्णा रिवर के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया, और क्वेश्चन भी आप लोगों के सामने आ गए जो कि एग्जाम में आप लोगों के बन सकते हैं, ठीक है। तो तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी हम लोगों ने डिस्कस किया यहाँ पर। तो ये बेसिक चीज़ें थी। इसी के साथ में हम लोगों ने यहाँ पर कुरिल आइलैंड के बारे में मैप बेस्ड क्वेश्चन आप लोगों का बन जाए तो इसके बारे में बातें की, कोई कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए। काफ़ी डिटेल में मैंने आप लोगों को सारी चीज़ें बता दी, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग हम लोगों ने यहाँ पर खेलो इंडिया गेम के बारे में कई सारी बातें जानी, तो ये भी एक टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट था जो कि आप लोग का एग्जाम में पूछा सकता है। और यहाँ पर एग्रीकल्चर के बारे में हम लोगों ने अलाइड सेक्टर और वो सारी चीज़ें समझी जहाँ से आप लोगों के लिए क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोगों ने इसको एंजॉय किया होगा। अगर हाँ तो बताएगा। बाकी पीडीएफ जो है वो आप लोग टेलीग्राम से जाकर डाउनलोड कर लेना, फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर सारी चीज़ें आप लोगों को मिल जाती हैं, सारी चीज़ें इकट्ठी यहाँ पर डाल देता हूँ, ठीक है। तो इनको आप लोग अच्छे से देखना। नेक्स्ट लेक्चर मिलता हूँ, तब तक अपना ध्यान रखिए। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करार। मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।